यूपी में अतीक अहमद की हत्या के बाद गमई उत्तराखंड की सियासत, बीजेपी मीडिया प्रभारी ने विपक्ष पर साधा निशाना, तुष्टिकरण की राजनीति का लगाया आरोप। उत्तराखंड कांग्रेस पार्टी के प्रदेश मुख्यालय में हाई लेवल मीटिंग का दौर, पीएल पुनिया से मिले प्रीतम सिंह, कहा कई अहम मुद्दों पर हुई बात। अतीक हत्याकांड के बाद हरिद्वार पुलिस अलर्ट, यूपी से सटी सीमाओं पर संवेदनशील इलाकों में पीएसी की तैनाती, अफवाहों और सोशल मीडिया पर रखी जा रही पैनी नजर। नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। मैं हूं आपके साथ चेतन पाठक और इस बुलेटिन की शुरुआत हम ब्रेकिंग से करेंगे। बड़ी खबर आपको बता दें, अतीक अहमद के बाद, अतीक हत्याकांड के बाद हरिद्वार में अलर्ट जारी किया गया है। यूपी सटी सीमाओं पर अलर्ट जारी किया गया है, पीएसी की तैनाती कर दी गई है। अफवाहों और सोशल मीडिया पर लगातार नजर रखी जा रही है। अफवाहों फैलाने वालों पर पुलिस ने कार्रवाई करने की बात भी कह दी है। यूपी से सटी सीमाओं और संवेदनशील इलाकों में तैनाती जो है वो पीएसी जवानों की बढ़ा दी गई है। अतीक अहमद हत्याकांड के बाद हरिद्वार पुलिस अब अलर्ट मोड पर नजर आ रही है। आपको बता दें, यूपी में जहां अलर्ट जारी कर दिया है, वहीं अब हरिद्वार में भी पुलिस जो है वो अलर्ट नजर आ रही है। उत्तर प्रदेश से सटी सीमाओं और संवेदनशील इलाकों में पीएसी की तैनाती कर दी गई है। सोशल मीडिया पर भी लगातार नजर रखी जा रही है। हरिद्वार पुलिस लगातार चेकिंग कर रही है और अफवाहों और सोशल मीडिया पर लगातार नजर बनाए हुए है पुलिस। बीजेपी के प्रदेश मीडिया प्रभारी मनवीर सिंह चौहान ने बताया कि तुष्टिकरण की राजनीति हमेशा विपक्ष करता है। भारतीय जनता पार्टी हमेशा सबका साथ, सबका विकास और सबके प्रयास से इसी सिद्धांत के साथ काम कर रही है। साथ ही उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश में जिस प्रकार से उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने वहां पर माफिया राज को कम किया, उसे लेकर वहां का संपूर्ण विपक्ष पूरी तरह से बौखला गया है और जिस तरह से वहां पर लोकतंत्र स्थापित है, मनवीर सिंह चौहान ने आगे कहा कि उससे सारा विपक्ष बौखलाहट में है।
देखिए, कांग्रेस हो चाहे विपक्ष हो, तुष्टीकरण की राजनीति हमेशा विपक्ष करता आया है। भारतीय जनता पार्टी हमेशा सबका साथ, सबका विकास और सबके प्रयास के सिद्धांत के साथ काम कर रही है। और उत्तर प्रदेश में जिस प्रकार से उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी जी ने वहां पर माफिया तंत्र को खत्म करने का काम किया है, उसको लेकर के वहां का संपूर्ण विपक्ष पूरी तरह से बौखला गया है। और जिस तरह से वहां पर लोकतंत्र स्थापित हुआ है और एक कानून का राज स्थापित हुआ है, उससे सारा विपक्ष जो बौखलाहट में है।
उत्तराखंड कांग्रेस पार्टी के प्रदेश मुख्यालय में हाई लेवल मीटिंग का दौर चल रहा है। वहीं चकराता विधायक प्रीतम सिंह ने कांग्रेस पार्टी के पर्यवेक्षक पीएल पुनिया से भी मुलाकात की है। प्रीतम सिंह का कहना है कि कई मुद्दों को लेकर यहां चर्चा की गई। प्रदेश में पार्टी संगठन को किस तरह से मजबूत किया जा सकता है, इसके बारे में भी चर्चा हुई है। एक सवाल का जवाब देते हुए प्रीतम सिंह ने बताया कि उन्होंने कभी भी पार्टी के संगठन को लेकर कोई सवाल नहीं उठाया है। उनका कहना है कि कुछ ऐसे मुद्दे हैं जिस पर चर्चा हुई है। बंद कमरे में पर्यवेक्षक पीएल पुनिया से चर्चा की गई है, मगर उस बात का खुलासा मीडिया के सामने नहीं कर सकते हैं। इशारों में उन्होंने यह भी जरूर कह दिया कि आपको बता दें कि जिस तरह से पार्टी में बयानबाजी चल रही थी उसके बारे में उन्होंने भी अपना पक्ष पर्यवेक्षक पीएल पुनिया के सामने रखा है और देखना होगा कि पार्टी गुटबाजों को लेकर क्या कदम उठाती है।
पुनिया जी हमारे बहुत वरिष्ठ नेता हैं और वो यहाँ आए हैं कि प्रदेश के अंदर कांग्रेस को कैसे मजबूत करे। हमारे सामने नगर निकाय के जो चुनाव है वो चुनौती है, उसके बाद लोकसभा का चुनाव जो बहुत महत्वपूर्ण है वो चुनौती हमारे सामने है। इन तमाम चुनौतियों से हम कैसे पार पाने का काम करें, तो ये विस्तार से चर्चा हुई है। अब जो चर्चा होती है वो तो क्या नाम राजनीतिक दल की चर्चा है, वो तो लगातार हमारी होती रहती है।
उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में हुई माफिया अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ की हत्या के बाद राजनीतिक दलों से जुड़े नेताओं के अलग अलग बयान सामने आ रहे हैं। हरिद्वार पहुंचे पूर्व केंद्रीय मंत्री और सांसद रमेश पोखरियाल निशंक ने हत्याकांड को लेकर कहा कि देश के प्रधानमंत्री चाहते हैं कि देश को बेईमानी, भ्रष्टाचार और माफिया तंत्र खत्म हो। देश को इन सबसे मुक्ति मिल रही है। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भ्रष्टाचार वैमनस्यता और डर फैलाने वालों के खिलाफ पूरी ताकत से काम किया है और ये कोई छोटी बात नहीं है। वहीं ज्वालापुर से कांग्रेस विधायक रवि बहादुर ने इस हत्याकांड की निंदा की और कहा कि हत्याकांड से लोकतंत्र की हत्या हुई है और देश का संविधान भी खतरे में है। आपको बता दें कि सांसद रमेश पोखरियाल निशंक और कांग्रेस विधायक रवि बहादुर हरिद्वार स्थित एक निजी धर्मशाला में आयोजित एक कार्यक्रम में भाग लेने आए हुए थे, जहां अतीक अहमद हत्याकांड को लेकर दोनों ही नेताओं ने अलग अलग बयान दिया।
बस ठीक है, कानून व्यवस्था ध्वस्त है, अब क्या है भाई, मैं तेरे से निपटूंगा तू मेरे से निपट। तो मुझे लगता नहीं अब कोई वेट करेगा कोर्ट का कि मेरा केस वहां चलना चाहिए। अब बस सब अपना सिस्टम बना ले, किसको कहाँ किससे मिलना है, टाइम रख ले, या तो वो रहेगा या वो रहेगा। ये बहुत सारे लोग होंगे, बहुत, अब 1 to 1 कर लो और क्या है, यही है।
मैं समझता हूं महत्वपूर्ण बात यह है कि देश के प्रधानमंत्री चाहते हैं भ्रष्टाचार की जड़ें खत्म हो। देश के प्रधानमंत्री चाहते हैं ये बेईमानी, भ्रष्टाचार, गुंडागर्दी और ये माफिया तंत्र खत्म हो। आज पूरा देश इस माफिया तंत्र से जो त्रस्त था, आज उससे मुक्ति मिल रही है। और मैं समझता हूं कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पूरी ताकत के साथ ऐसे खराब किस्म के लोग जो समाज के अंदर बेमनुष्यता फैलाते थे।
अल्पसंख्यक आयोग के राष्ट्रीय अध्यक्ष नरेंद्र कुमार ऋषिकेश पहुंचे, जहां उन्होंने नगर निगम के सभागार में अल्पसंख्यक समुदाय के लोगों के साथ बैठक की। इस दौरान राष्ट्रीय अध्यक्ष ने सरकार की ओर से अल्पसंख्यक समुदाय के लोगों के लिए चलाई जा रही योजनाओं के बारे में जानकारी दी। साथ ही मौके पर मौजूद लोगों से उनकी समस्याओं को भी सुना और समाधान का आश्वासन भी दिया। बैठक के दौरान स्थानीय पार्षद गुरविंदर सिंह ने सरकारी योजनाओं का लाभ प्रत्येक अल्पसंख्यक व्यक्ति को मिले, इसके लिए राष्ट्रीय अध्यक्ष के समय समय पर कैंप लगाने की मांग की है। इसके अलावा तहसील स्तर पर योजनाओं की जानकारी देने के लिए एक अधिकारी की नियुक्ति करने की मांग भी की गई है।
उनसे दो तीन बातें कही थी कि एक तो जो आपने आयोग बनाया है, अधिकतर तो किसी को मालूम ही नहीं कि उस योजना का कैसे फायदा है। और मैंने ये मांग रखी कि जो देहरादून में अधिकारी बैठा रखे हैं, ऋषिकेश में नगर निगम स्तर पर एक बैठक बुलाई जाए, उन्हें लोगों को बताया जाए, दिखाया जाए कि ये योजना उनके सामने है। और मैंने तो इनको ये भी कहा था भी कि आप भारत सरकार से आए हैं, आज आप ही ये आदेश करके जाएंगे, 15 दिन बाद जो एक कैंप लगेगा। पर उन्होंने कहा कि हम जल्दी जो है इसमें कोई निर्णय लेंगे। तो अभी कोई ऐसी उन्होंने मुझे आश्वासन नहीं दिया कि हम ये कैंप लगेंगे। मेरा तो एक है, इतनी दूर से भारत सरकार से चल के आए हैं, तो यहाँ पर ऋषिकेश की जनता को कैसे मिले, बच्चों को कैसे योजना का लाभ हो।
मीटिंग में देहरादून में ली, आज मैं यहाँ ऋषिकेश में मीटिंग ली है, तो सब अपने अधिकारों के प्रति जागरूक हों, यही हमारा प्रयास है और अधिक से अधिक उनका जो स्कीम्स है गवर्नमेंट की, उनका लाभ प्राप्त करें। अभी मैंने मीटिंग में यहाँ बताया बहुत सी स्कीम्स हैं अलग से माइनॉरिटी कम्युनिटी के लिए NMDFC, just like finance corporation जो बैंक।
खबर उधम सिंह नगर के जसपुर क्षेत्र से है। आपको बता दें कि बीते दिनों विधायक जसपुर और प्रभारी कानूनगो सुशील जुनेजा का विवाद हो गया था, जहां एक तरफ प्रभारी कानूनगो ने थाने में तहरीर देकर विधायक और उनके कार्यकर्ताओं के खिलाफ कार्रवाई की मांग की, तो दूसरी ओर विधायक ने प्रभारी कानूनगो पर रिश्वतखोरी का आरोप लगाते हुए तहसील में धरना देकर कार्रवाई की मांग की है, जिसके बाद सुशील जुनेजा को प्रभारी कानूनगो पद से अवमुक्त कर दिया गया है। मामले को लेकर लेखपाल संघ में विधायक और उनके कार्यकर्ताओं के खिलाफ गुस्से का माहौल है। मामले को लेकर जसपुर में लेखपाल संघ की जिला स्तरीय बैठक हुई, जिसमें लेखपाल संघ ने तय किया कि प्रत्येक तहसील में इस घटना के विरोध में 17 अप्रैल से 3 दिनों तक सभी लेखपाल काला फीता बांधकर सांकेतिक विरोध प्रदर्शन करेंगे। वहीं उन्होंने कहा कि अगर 19 अप्रैल तक कोई कार्रवाई नहीं की जाती तो 20 अप्रैल से अग्रिम निर्णय तक जिले की सभी तहसीलों में लेखपाल संघ के सदस्य 1 घंटे का शांतिपूर्ण धरना प्रदर्शन करेंगे।
देखिए, विगत सोमवार 10 अप्रैल को हमारे जो राजस्व निरीक्षक हैं सुशील जुनेजा जी, उनके साथ माननीय विधायक जी जसपुर आदेश चौहान जी द्वारा कुछ अभद्रता और गाली गलौज की घटना की गई, जिसके संबंध में हमारा लेखपाल संघ ने आक्रोश व्यक्त किया और हमारे राजस्व निरीक्षक सुशील जुनेजा जी ने इसकी थाने में तहरीर दे रखी है, लेकिन अभी तक उस पर कोई FIR दर्ज नहीं हुई, मुकदमा पंजीकृत नहीं हुआ है। तो उसी के संबंध में आज उस घटना को लगभग 5 दिन बीत चुके हैं, छठा दिन है आज, तो अभी तक कोई FIR पंजीकृत नहीं हुई है। इसी संबंध में हमने हमारे लेखपाल संघ की तहसील इकाई और जिला कार्यकारिणी के सदस्य उपस्थित थे।
बिलकेदार खंदुखाल जनासू मोटर मार्ग की खस्ताहाल स्थिति से नाराज लोगों ने ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेल परियोजना के निर्माण सामग्री लेकर जा रहे ट्रक को रोक दिया। लोगों का आरोप है कि परियोजना निर्माण में लगे वाहनों के कारण पूरा मार्ग गड्ढों में तब्दील हो चुका है। इस दौरान मार्ग से गुजर रहे पौड़ी विधायक राजकुमार पौरी भी समस्याएं हल होने का आश्वासन दिया। कार्यदायी संस्था के अधिकारियों के आश्वासन के बाद लोगों ने ट्रक को जाने दिया। लोगों ने सड़क पर बने गड्ढों को भरने और नियमित पानी के छिड़काव की मांग को लेकर परियोजना निर्माण में लगी कंपनी के वाहनों को रोक दिया। उन्होंने कहा कि समस्या के समाधान के लिए कई बार आंदोलन किया गया, लेकिन समस्या जस की तस बनी हुई है। जाम की सूचना पर पहुंचे SDM Ajayveer Singh और पुलिस क्षेत्राधिकारी श्याम दत्त नौटियाल को भी लोगों ने समस्या बताई।
क्या यह है कि रोड की स्थिति बड़ी दयनीय है। क्या यह है कि रोड की स्थिति बड़ी दयनीय है। विगत कई सालों से जो 2-3 साल, 2 साल होते हैं, हमने L&T को भी, रेलवे को भी सारी बातें बताई ये है। अब इनकी कुछ गाड़ियां यहाँ से जा रही हैं, कुछ उधर से ले जा रही हैं। इनका तो डिमांड ये था कि हम रोड को जो है जैसी रोड थी उसको बिल्कुल यथावत बना देंगे, लेकिन आए दिन आज तक जो है रोड की स्थिति बड़ी बुरी बनी हुई है।
हाँ, ये जरूरी है कि विधायक जी इस रास्ते से चल रहे थे तो हमने उनको रोका और उनको जो अभी धरातल पे जो कार्य चल रहा है उसके बारे में हम उनका अवगत करा। उन्होंने भी रोष प्रकट करा है इसमें कि वास्तव में इतनी धूल मिट्टी उड़ रही है, इसको मेंटेन नहीं करा जा रहा। इस चक्कर में इसीलिए उन्होंने SDM साहब को अभी यहाँ के लिए बुलाया है और SDM साहब इस पर अभी कार्रवाई कर रहे हैं। हम पिछले एक साल से इस चीज़ के लिए लड़ रहे हैं कि हमारे रोड को जल्द से जल्द बना दिया जाए। 13 दिन हम धरने पर बैठे, लेकिन रेलवे द्वारा लगातार अनियमितताएं बढ़ती जा रही है, झूठ बोलते जा रहे हैं, कोई काम को ढंग से कर नहीं रहे हैं। यहाँ तक कि एक छोटा सा पानी डालने का कार्य है उनसे ये भी नहीं हो पा रहा है।
अवैध नशे के विरुद्ध में लालकुआं कोतवाली पुलिस को बड़ी कामयाबी हाथ लगी। यहां चेकिंग अभियान के दौरान पुलिस ने बिंदुखत्ता से अभियुक्त गौर सिंह को 436 ग्राम अवैध चरस के साथ गिरफ्तार कर लिया। अभियुक्त के पास से भेजी गई चरस को पुलिस ने बरामद किया। आरोपी NDPS act के तहत मुकदमा दर्ज कर न्यायालय में पेश करने की कार्रवाई पुलिस की तरफ से की गई है। पूरे मामले पर पुलिस क्षेत्राधिकारी संगीता ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर जानकारी दी। साथ ही उन्होंने बताया कि अवैध नशे के विरुद्ध अभियान लगातार जारी रहेगा। इसके अलावा गौर सिंह के आपराधिक इतिहास का भी पता लगाया जा रहा है।
नैनीताल पुलिस, जनपद पुलिस नशे के खिलाफ लगातार अभियान चला रही है। इसी के क्रम में कल शाम को लालकुआं क्षेत्र के बिंदुखत्ता में चेकिंग के दौरान एक व्यक्ति जिसका नाम गौर सिंह पुत्र चंद्र सिंह सुयाल है, इसके घर पर जो दुकान बनी है छोटी, उस पे कुछ अवैध सामान हमें मिला है, जिसकी पहचान चरस के रूप में की गई है और हमें पैसा भी मिला है कुछ, जिसका जो अमाउंट है 24,750 रुपये हमें इसके घर से बरामद।
अल्मोड़ा जिले के विकास खंड स्यालदे के तामढौन देवी मंदिर प्रांगण में मेले का आयोजन किया गया। मुख्य अतिथि के रूप में पहुंचे सल्ट विधायक प्रतिनिधि कुंदन लाल ने उद्घाटन किया। मेले में सरस्वती शिशु मंदिर वलमरा व तामाढौन के छात्र छात्राओं ने सांस्कृतिक रंगारंग कार्यक्रम प्रस्तुत किए। रंगारंग सांस्कृतिक कार्यक्रम प्रस्तुत को लेकर ग्रामीणों में काफी उत्साह दिखाई दिया। विधायक प्रतिनिधि कुंदन लाल ने मेले की समिति अध्यक्ष सदस्यों का फूल माला पहनाकर स्वागत किया। मेले में तामाढौन, वलमरा, उदयपुर, पत्थरखोला, केहड़ गांव ग्रामीणों ने शिरकत की।
सेलाकुई के दून बिजनेस स्कूल में चले 3 दिवसीय प्रबंधकीय महोत्सव मैनफेस्ट 2023 का रंगारंग कार्यक्रम के साथ समापन किया गया, जिसमें दून बिजनेस स्कूल के विद्यार्थियों ने काफी अंकों के अंतर से मैनफेस्ट 2023 की ट्रॉफी अपने नाम की। कार्यक्रम का मुख्य आकर्षण रही बॉलीवुड गायिका खुशबू ग्रेवाल ने अपनी गायकी और अदाकारी से देर रात तक समा बांधकर छात्र छात्राओं सहित कार्यक्रम में मौजूद सभी लोगों को थिरकने पर मजबूर कर दिया। दून बिजनेस स्कूल में 45 दिनों तक विभिन्न प्रतियोगिताओं का आयोजन किया गया। इसमें उत्तराखंड सहित आसपास के प्रदेशों के 60 मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट्स के छात्र छात्राओं ने प्रतिभाग किया। इसमें bed war, role play, jam, solo और ग्रुप डांस जैसी प्रतियोगिता का आयोजन किया गया, जिसमें विभिन्न शिक्षण संस्थानों से आए छात्र छात्राओं ने अपनी अदाकारी के जलवे बिखेरे। कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि शिरकत करने पहुंचे एडीजी पुलिस अमित कुमार सिन्हा ने प्रतिभागी और संस्थान में उत्कृष्ट स्थान पाने वाले छात्र छात्राओं को मेडल और प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित भी किया। वहीं दूसरी ओर कार्यक्रम के अंतिम दिन अपनी प्रस्तुति देने पहुंची बॉलीवुड गायिका खुशबू ग्रेवाल ने एक से एक शानदार प्रस्तुति देकर समा बांधते हुए छात्र छात्राओं को देर रात तक थिरकने पर मजबूर किया।
देखिए, जैसा अभी डायरेक्टर साहब ने आपको बताया कि इसमें बहुत सारे अलग अलग कॉलेज के लोग पार्टिसिपेट करते हैं। एकेडमिक पॉइंट ऑफ व्यू से इसका उद्देश्य एक और बहुत ज़रूरी है कि आज के दिन हमारे कॉलेज में जितने फैकल्टी हैं, जो स्टाफ हैं, जो पूरे साल मेहनत करते हैं, उनको भी हम आइडेंटिफाई करके जो लोग सेलेक्टेड लोग हैं उनको पुरस्कृत करते हैं।
दून बिजनेस स्कूल में ये एक मैनेजमेंट फेस्ट है जिसे मैनफेस्ट बोलते हैं और इसे मैनफेस्ट 2023 करके हम लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं। ये 3 दिन की एक्टिविटी थी, 13, 14 और 15, और एक गाला एक्टिविटी है। आप ये देखेंगे इसमें कि ऑलमोस्ट 6 स्टेट्स के स्टूडेंट्स, ऑलमोस्ट 40 इंस्टीट्यूशंस के बच्चे डिफरेंट एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करने के लिए अलग अलग कॉलेजेस से, अलग अलग इंस्टीट्यूशन से, अलग अलग प्रोग्राम से, अलग अलग स्टेट से यहाँ आए हैं। सो ये एक्टिविटी ब्रांडेड से स्टार्ट हुई आज से 45 डेज।
जंगलों में लगी आग को बुझाने में सहयोग करने पर महिला मंगल दल को वन विभाग ने सम्मानित किया। आपको बता दें कि बीते दिनों उड़ी रिजर्व फॉरेस्ट में लगी आग की सूचना महिला मंगल दल चेपड़े ने वन विभाग को दी। साथ ही इस दावानल से निपटने के लिए महिला मंगल दल की महिलाओं ने आगे आकर खुद ही मोर्चा संभालते हुए आग बुझाने की कोशिश की और वन विभाग के साथ मिलकर आग पर काबू भी पा लिया, जिससे कई हेक्टेयर वन क्षेत्र और हरे भरे पेड़ों को खाक होने से बचा लिया गया। वन विभाग ने महिलाओं के इस प्रयास को सराहते हुए चेपड़ों में महिला मंगल दल को सम्मानित करते हुए उन्हें पुरस्कृत भी किया। वन क्षेत्राधिकारी मध्य पिंडर रेंज हरीश थपलियाल ने यहां महिलाओं और सम्मान समारोह में आए जनप्रतिनिधियों को वनाग्नि की रोकथाम के उपाय, कारण और पर्यावरण संरक्षण की जानकारी देते हुए महिला मंगल दल चेपलो को प्रयास की सराहना की। उन्होंने कहा कि जंगल स्थानीय लोगों का है, पर्यावरण को बचाना हम सभी का अधिकार है और आवश्यकता भी।
आगे सरकार तक पहुंचाते रहते हैं। मैं सबसे पहले इस बना अग्नि पे कुछ कहना चाहूँगा। जिस प्रकार से आज वनों में आग लग रही है, ये क्षति पहुंचाई जा रही है, मैं समाज से यही अपील करना चाहता हूं कि कृपया वनों को आग से बचाने की कोशिश करें। वन बचेंगे तो हम भी बचेंगे, अगर वन नहीं रहेंगे तो हमारा जीवन भी व्यर्थ है।
चेपड़ों की महिला मंगल दल अध्यक्षा, समस्त महिला मंगल दल का आभार व्यक्त करती हूँ, जिन्होंने हमारा आग बुझाने में सहयोग किया। हमारी गोट पे भी लगने वाली थी आग और घास पे भी लगने वाली थी, तो मैंने फोन किया इनको, तो किसी ने खाना भी नहीं खाया था। वो समस्त उसी समय दौड़ दौड़ के आए, हमने आग बुझाई, नहीं तो हमारी गोट भी जलने वाली थी। मैं अपने गांव के ग्राम प्रधान क्षेत्र पंजाब जी का भी तहे दिल से धन्यवाद करना चाहती हूँ।
जैसा सभी लोग जानते हैं कि वनाग्नि जो है ये एक मानव जनित आपदा है और आज इससे केवल जंगल ही नहीं, ये आग हमारे घरों तक आ गई है। इसको नियंत्रण पाने के लिए जैसा हम लोग पहले भी जन जागरूकता अभियान चला चुके हैं, तो इसी क्रम में हमारे जो प्रभागीय वनाधिकारी महोदय हैं उनके द्वारा भी और जिलाधिकारी महोदय द्वारा भी ये कहा गया था कि लोगों को किसी तरह से सांकेतिक पुरस्कार दिया जाए और लोगों को ये।
अब आपको सीधा पौड़ी लिए चलते हैं, जहां सीएम धामी ने एक कार्यक्रम में शिरकत की है। क्या कुछ उन्होंने कहा है, आपको सुनवाते हैं।
एसटीपी के माध्यम से स्वच्छ किया गया है, यानी कि उसको ठीक किया गया है। अभी ये अभियान पूरा होने वाला नहीं है और एक प्रस्ताव अभी आया है कि दूसरा चरण भी हमारा इसमें हम लोग शुरू करेंगे। गंगा और गंगा की सहायक नदियां और जो शारदा जैसी हमारी उधर शारदा है, कोसी है, नंदौर है, ऐसी बहुत सारी नदियां हैं जो वर्षा काल में काफी उफान पर होती हैं, वो भी आगे अंत में मिलती है सब गंगा जी में। इसलिए उनकी भी स्वच्छता हो, उसके लिए भी हम लोग लगातार प्रयास कर रहे हैं, लगातार अपनी जो चीजें हैं उसको आगे बढ़ा रहे हैं। आज मोदी जी के नेतृत्व में गंगा को निर्मल और स्वच्छ बनाने के लिए जो पहली बार ये अभियान देश के अंदर चलाया गया और 20,000 करोड़ का एक फंड बनाया गया। लेकिन मैं एक बात जरूर कहना चाहता हूं कि ये जो भगीरथ प्रयास आप सबके एकत्रीकरण से हो रहा है, आदरणीय भाई साहब रामाशीष राय जी के मार्गदर्शन में हो रहा है, ये वास्तव में जो समग्र गंगा का जो हमारा संकल्प है उसको तभी सिद्धि तक हम लोग पहुंचेंगे जब हम सब लोग इसमें पूरे मनोयोग के साथ लगकर जिसकी जहां पर जैसी भूमिका है उस भूमिका का निर्वहन करेंगे। आज गंगा के आसपास हो, गंगा के तटों पर हो, अनेकों जगह पर जो अनेक प्रकार का अतिक्रमण भी हुआ है। हमने तय किया है कि उत्तराखंड के अंदर जो लैंड जिहाद के नाम पर, मजार जिहाद के नाम पर, उसको हम किसी कीमत पर नहीं होने देंगे, उसको हर कीमत पर हम रोकेंगे। और हमने 1000 ऐसे स्थान चिन्हित किए हैं जहां पर इस प्रकार का अतिक्रमण हुआ है और उसको अतिक्रमण को हटाने का हमने ये अभियान प्रारंभ कर दिया है। सैकड़ों जगह पर अभी तक ऐसे स्थान भी मिले हैं जहां पर नीचे सामने ऊपर से तो मजार है लेकिन उसके नीचे कोई अवशेष नहीं है। सैकड़ों स्थानों पर जहां पर भी जो है ये चलाया गया है। 1000 से भी ज्यादा स्थान अभी तक चिन्हित कर रहे हैं और हम रुकने वाले नहीं है किसी भी कीमत पर। हमने कहा है कि उत्तराखंड के अंदर जहां से गंगा जी निकलती हैं, यमुना जी निकलती हैं, ये देवभूमि है। दो दो अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं से लगा हुआ ये प्रदेश है, वनों से आच्छादित है, नदियों से आच्छादित है, पर्वतों से आच्छादित है और मैं कहूं कि देवों की पूरी कृपा चारों तरफ इस देवभूमि पर है। इस देवभूमि के अंदर धर्म की, संस्कृति की, अध्यात्म की इसका जो मूल स्वरूप है वो स्वरूप बना रहना चाहिए। उस मूल स्वरूप को बना रहने के लिए हमारा प्रयास सरकार के स्तर पर निरंतर जारी रहेगा। हमने कहा है कि जितने भी ऐसे स्थान बनाने वाले लोग हैं जिन्होंने इनको कहीं ना कहीं किसी पीछे रहकर इसको आगे करने का काम किया है, अतिक्रमण का काम किया है और कहीं ना कहीं कब्जा करने का काम किया है, वो स्वतः ही इसको हटा ले, अन्यथा हम उसको हटाने पर बाध्य होंगे, हटाने पर मजबूर होंगे और प्रशासन उसको विधिपूर्वक हटाएगा। उसमें हम बिल्कुल भी रुकने वाले नहीं हैं, बिल्कुल हम थमने वाले नहीं हैं, कहीं पर हम नहीं रुकने वाले हैं। तो ये काम हमारा अनवरत रूप से जारी रहेगा। मैं आज के अवसर पर चूंकि नमामि गंगे योजना के तहत स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के अंतर्गत आगामी वित्तीय वर्ष में समग्र रूप से लगभग 105 करोड़ 43 लाख रुपए का हमने यहाँ के लिए प्रावधान किया है। नमामि गंगे पहल के तहत राज्य में गंगा नदी के किनारे 15 नगर जो पड़ते हैं, 15 शहर छोटे बड़े मिलाकर, उसमें 131 दूषित नाले थे, उनको हमने टेप किया है और 34 STP के माध्यम से लगभग 140 MLD sewerage का ट्रीटमेंट किया जा रहा है।
और इसके नमामि गंगे कार्यक्रम के अंतर्गत 24 स्नान घाटों एवं 26 मोक्ष घाटों का निर्माण कर उन्हें लोगों के लिए उपयोग के योग्य बनाया है। और साथ ही साथ गंगा के जो कैचमेंट क्षेत्रों में गंगा वाटिका 30।
फिलहाल के लिए खबरों में इतना ही। नमस्कार।
Hey.